अगर आप भी अपना aadhar कार्ड का वर्चुअल आईडी निकालना चाहते हैं, यानी कि आप अपना वर्चुअल आईडी जनरेट करना चाहते हैं, तो घर बैठे मात्र दो मिनट में ही आप अपना वर्चुअल आईडी कैसे जनरेट करेंगे, यानी कि आप अपना वर्चुअल आईडी कैसे निकालेंगे, इसकी कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो आप इस वीडियो पे बने रहें। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल से प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी होगी। उसके लिए आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पे आपको एम aadhaar सर्च करना है। एम aadhaar की जो एप्लीकेशन है आपको अपने मोबाइल में इंस्टॉल करनी होगी। इंटरफेस कुछ इस तरह का आपको एम aadhaar का दिखाई देगा। आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉलेशन प्ले स्टोर से कर लेनी है। जब आप इंस्टॉल कर लेंगे तब आपको ओपन का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। चलिए यहाँ पर हम इसको ओपन करते हैं। जैसे आप एम aadhaar की जो एप्लीकेशन है आप अपने मोबाइल में ओपन करेंगे अपनी वर्चुअल आईडी निकालने के लिए, तो एप्लीकेशन ओपन होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। नीचे आप देखेंगे यहाँ पे ऑल सर्विसेज, अब यहाँ पे आपको एक सर्विस देखने को मिल जाएगी। अपनी वर्चुअल आईडी जनरेट करने के लिए आपको यहाँ पे देखेंगे नीचे बीच में ही जनरेट वर्चुअल आईडी, आप देख सकते हैं यहाँ पे जनरेट वर्चुअल आईडी, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे देखेंगे जनरेट वर्चुअल आईडी। अब वर्चुअल आईडी आपकी जनरेट करने के लिए आपको अपना बारह अंकों का aadhar कार्ड नंबर फिल करना है और नीचे जो कैप्चा कोड दिया हुआ है ये फिल करना होगा। चलिए यहाँ पे हम अपना aadhar कार्ड नंबर फिल कर लेते हैं और नीचे जो कैप्चा कोड दिया हुआ है आपको इस कैप्चा कोड को सही तरीके से यहाँ पे फिल करना है। आप अपना कैप्चा कोड यहाँ पे फिल करेंगे, उसके बाद रिक्वेस्ट ओ टी पी का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप रिक्वेस्ट ओ टी पी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपके aadhaar से जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर ओ टी पी सेंड हो जाएगा। तो आपके aadhar कार्ड से जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर ओ टी पी आया, वो ओ टी पी यहाँ पे आपको एंटर करना होगा। ओ टी पी यहाँ पे आप एंटर करेंगे। ओ टी पी एंटर करने के बाद जनरेट वर्चुअल आईडी का जो ऑप्शन इस पर क्लिक करना है। जैसे आप जनरेट वर्चुअल आईडी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे congratulation, your virtual I D number has been successfully generate and sent your registered mobile number. आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भी आपका वर्चुअल आईडी भेज दिया जाएगा और आप मोबाइल की स्क्रीन पे भी देख सकते हैं आपके सामने जो डिजिट लिखे हुए हैं यही आपका वर्चुअल आईडी है। तो इसको भी आप नोट कर सकते हैं। तो आप आपका जो वर्चुअल आईडी है आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भी सेंड कर दिया जाएगा aadhar कार्ड की aadhaar यू I D की तरफ से। और आपका जो सामने लिखा हुआ है ये वर्चुअल आईडी है और उसको कॉपी करना चाहते हैं तो यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन इस पर क्लिक करके कॉपी भी आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपना वर्चुअल आईडी निकाल सकते हैं।